तीन कृषि कानूनों को रद्द करवाने के बाद एक बार फिर से किसान सड़कों पर हैं। इस बार उनकी मुख्य मांग MSP पर कानून बनाने की है। स्वामीनाथन आयोग की सिफारिश के आधार पर MSP पर कानूनी गारंटी की मांग किसानों ने अपने पिछले विरोध के दौरान भी की थी। केंद्र सरकार ने तब न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP के मुद्दों पर आगे विचार करने के लिए पूर्व केंद्रीय कृषि सचिव की अध्यक्षता में समिति गठित की थी, लेकिन MSP पर कानून नहीं बन पाया है। अगर यह कानून बनता है तो इसका सीधा असर किसानों की फसल खरीदने वालों पर होगा। वह तय भाव के नीचे से फसल खरीद नहीं पाएंगे। हालांकि धान व गेहूं की खरीद सरकारी एजेंसियों द्वारा की जाती है, लेकिन बाकी फसलों की खरीद निजी कंपनियां के अलावा कुछ हिस्सा सरकार करती है। दरअसल स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट के अनुसार सरकार को MSP को उत्पादन की औसत लागत से कम से कम पचास फीसदी अधिक तक बढ़ाना चाहिए। इसे सी दो प्लस पचास फीसदी फॉर्मूला भी कहा जाता है। इसमें किसानों को पचास फीसदी रिटर्न देने के लिए पूंजी की अनुमानित लागत और भूमि पर किराया शामिल है। दरअसल दिसंबर दो हज़ार तेईस में राज्यसभा में कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री ने कहा था कि सरकार ने जुलाई दो हज़ार बाईस में MSP समिति का गठन किया है, जिसमें किसानों के प्रतिनिधि, केंद्र सरकार, राज्य सरकारें, कृषि अर्थशास्त्री और वैज्ञानिक आदि शामिल हैं। समिति को MSP को अधिक प्रभावी और पारदर्शी बनाने के लिए सुझाव देने हैं। अब समस्या ये है कि जब कोई खरीदार न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP का भुगतान करने को तैयार नहीं होगा तो सरकार के पास बड़ी मात्रा में उपज का भंडारण करने के लिए आवश्यक भौतिक संसाधन भी एक बड़ी समस्या बन सकते हैं। दूसरा, सरकार को खरीद और उन खरीद को स्टॉक करके रखना भी एक बड़ी चुनौती हो सकता है। साथ ही MSP लगाने से भारत के निर्यात पर असर पड़ सकता है, क्योंकि निजी व्यापारियों को MSP पर खरीदारी करने के लिए मजबूर करना मुश्किल हो सकता है। जानकारों का कहना है कि साल तुअर और उड़द सहित पांच खरीफ फसलों का mandi bhav MSP से भी ज्यादा रहा है। देश की ग्यारह प्रमुख खरीफ फसलों में से पांच का mandi bhav उनके MSP से भी अधिक है। सोयाबीन और मूंगफली का mandi bhav बेंचमार्क दरों के बराबर है। वहीं मूंग, मक्का, रागी और बाजरा ऐसी खरीफ फसल हैं जो बेंचमार्क दरों से नीचे का कारोबार कर रही हैं। पिछले साल ज्वार, तुअर, कपास, उड़द और धान गैर बासमती की अखिल भारतीय औसत कीमतें उनके MSP से पाँच से अड़तीस प्रतिशत तक अधिक थीं। कर्नाटक में मक्के की कीमतें MSP से अधिक थीं, लेकिन पूरे भारत में वे कम दिख रही थीं, जो अन्य राज्यों में कम गुणवत्ता के कारण हो सकता है। दरअसल कीमतों का यह उतार चढ़ाव ही MSP पर गारंटी के लिए सबसे बड़े बाधक के रूप में सामने आ रहा है।
दूसरा, पंजाब की मुख्य फसल धान व गेहूं है, दोनों पर MSP पहले से है और इसकी खरीद सरकार कर रही है। वहीं MSP पर कानून बनने से बाकी फसलों को खरीदना भी सरकार की मजबूरी होगी और उनको स्टोर करना व आगे बेचना सरकार की जिम्मेदारी बन जाएगी। इसलिए MSP पर कानून आसान नहीं है। खेतीबाड़ी यूनिवर्सिटी के प्रो हरि सिंह बराड़ का कहना है कि देश में पानी, हवा को शुद्ध रखने के लिए MSP पर गारंटी बहुत ज़रूरी है। एक तरफ पानी को बचाने के लिए धान की फसली चक्कर से किसानों को निकाला जा रहा है। इसके लिए अगर किसान दूसरी फसल उगाता है तो उसकी गारंटी होनी चाहिए। पंजाब में धान की खरीद की गारंटी है, यह सरकार खरीदती है। फसली विभिन्नता इसलिए कामयाब नहीं हो रही है कि किसान गेहूं धान छोड़कर तीसरी फसल उगाने के लिए तैयार नहीं है। भारत दाल व तेल का आयात कर रहा है, अगर इनकी गारंटी कानून बन जाए तो किसान तेल व दालों को क्यों नहीं उगाएगा। इससे पराली की समस्या तो हल होगी ही, साथ में धरातल का पानी भी बच जाएगा। चलिए अब आपको बताते हैं कि MSP की गारंटी क्यों नहीं दे रही सरकार। MSP हमेशा फसल की एक फेयर एवरेज क्वालिटी के लिए दिया जाता है, यानी कि जब फसल की अच्छी क्वालिटी होगी तभी उसकी MSP पर खरीद की जाएगी, अन्यथा नहीं। ऐसे में अगर सरकार ने MSP पर गारंटी दे दी तो उस फसल की क्वालिटी अच्छी है या नहीं ये कैसे तय किया जाएगा, और अगर फसल तय मानदंडों पर खरी नहीं उतरती है तो उसका क्या होगा। दूसरा, अन्य फसलों को MSP में शामिल करने से पहले सरकार को उसका बजट भी तय करना होगा। ऐसे में अब देखना होगा कि इस पर सरकार का क्या फैसला आता है। Bureau report, Market Times T V.